कच्छा 6 का गनीत का सवाल दिया है प्रश्नावली 7.2 ठीक है प्रश्न संक्या 2 में दिया है निमनलिक्षित को मिश्रित घीम के रूप में व्यक्त किजिए ए में दिया है 20 बटे 3, B में दिया है 11 बटे 5, C में दिया है 17 बटे 7 और D में दिया है 19 बटे 6 ठीक है तो आईए इसको बनाते हैं तो देखिए इसको क्या करना है सबी बिन्यों को मिश्रित बिन्यों में बदलना है ठीक है तो क्या करेंगे 12 बटे 3 ठीक है तो हम क्या करेंगे तीन से हम बीस में भागते देंगे यानि कि हर जो तीन है उन से बीस में भाग करेंगे ठीक है तीन से हम बीस में भाग करेंगे तीन च्छका अठारा है यह का तुछ इसका है पुलनांक होगया ठीक है तो शेश जो दिया यह क्या हो गया बट्टा हो गया तीन क्या हो इसका हर हो गया इसका लिखेंगे है छे पुणांग दो बट तीन ये इसका निसरित भी हो गया ठीक है छे सही या छे पुणांग भी इसको पड़ते हैं छे सही दो बट तीन एंसर देखिये B में दिया है B में क्या दिया है 11 बटे 5 ठीक इसी तरह बनाएंगे जैसे यहाँ पर बनाएं तो 5 से 11 में भाग देंगे 5 से 11 में भाग देंगे तो 5 दुना हो जाएगा कितना 10 एक के एक एक कट गया यह हो गया इसका 2 पूनांग बटे 5 यह पांच यहाँ पर यह इसका एंसर हो गया मिसरित भिन यह हो गया इसी तरह बनेगा अब यह क्वेश्चन नमबर 3 देखते है देखिए क्वेश्चन नमबर 3 में बोलड़ा निवन लिखित को विशम भिनों के रूप में व्यक्त कीजिए विशम भिन के रूप में इसको व्यक्त करना है यहाँ पर क्या है मिसरित भिन में है ऐसे बनाए है यहाँ पर यह मिसरित भिन में दिया है तो इसको आप क्या करना है विशम भिन में व्यक्त करना है ठीक है तो देखिए यहाँ पर ए में क्या दिया है साथ उनांग तीन भट्टे चार ठीक है तो क्या करेंगे हम साथ को चार में या चार को साथ में गुना करेंगे ठीक है तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं साथ गुने चाहे चार ही यहाँ पर लिख लेते हैं ठीक है चार गुने साथ ठीक है अब अनस इसका दिया है तीन इसको हम क्या करेंगे पलस में निक लिए पलस तीन ये होग बट ने नीचे चार दया है तो नीचे चार रखेंगे अब इसको क्या करेंगे हम चार को साथ में गुना करेंगे और तीन में जोड़ देंगे तो साथ जोगे 28 या चार साथ जोड़ेंगे तो हो जाएगा 31 बट्टे में 4 ये हो गया विशम भिन एंसर हो गया ठीक है अब देखिए बी में दिया है यहां पर पांच पुर्णाग 6 बट्टे 7 ठीक है इसको कैसे बनाएगे 7 के 7 लिखेंगे 7 गुने 5 शाथ को हम पांच में गुना कर देंगे अंसशे दिया है अंसशे तर प्लस का 6 लिख ले है ठीक है नीचे 7 है इसका तो 7 के 7 लिख लेंगे अब क्या करेंगे 7 को 5 में हम गुना करेंगे 7 पचे 35 35 को 6 में जोड़ देंगे 35 और 6 36 37 38 49 49 41 यह हो गया 41 बड़े 7 ठीक है यह हो गया एंसर इसका ऐसी बनेगे बिल्कुल विजी है आशा करता हूं समझ में आगया होगा